यूपी की राजधानी लखनऊ के शहीद पथ स्थित इकाना स्टेडियम में 28 दिसंबर यानी मंगलवार को कांग्रेस ने मैराथन दौड़ का आयोजन किया। आपको बता दें कि ये मैराथन लखनऊ में बीते रविवार को आयोजित होनी थी, लेकिन तब कांग्रेस को इसकी अनुमति नहीं मिली। इस मैराथन में आने वाली अव्वल पूजा पटेल रही। उन्होंने बताया कि उन्हें इस आयोजन का हिस्सा बनकर काफी खुशी मिली है। ऐसे कार्यक्रम होना चाहिए, इससे हौसला बढ़ता है। आपको बता दें कि कांग्रेस की ओर से लड़की हूं लड़ सकती हूं थीम पर यूपी विधानसभा चुनाव 2022 की तैयारियों की जा, की जा रही है और महिला मैराथन को भी अनुमति नहीं मिलने के बाद कांग्रेस ने एक बार फिर 28 दिसंबर को इकाना स्टेडियम से मैराथन के आयोजन की घोषणा की थी। आपको बता दें कि महिला मैराथन दौड़ में प्रतिभागी छात्राओं की तादाद काफी दिखी, सभी जोश से लबरेज नजर आ रहे थे। इस बाबत यूपी कांग्रेस की ओर से बयान भी जारी किया गया और कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी के नेतृत्व में महिला की बुलंद होने वाली आवाज अब निश्चित तौर पर प्रदेश भर की महिलाओं के सशक्तिकरण का सशक्त माध्यम बनेगी। गौरतलब है कि लखनऊ में पहले 26 दिसंबर को मैराथन आयोजित की गई थी, लेकिन प्रशासन के द्वारा इसकी इजाजत नहीं मिलने के कारण इसे स्थगित कर दिया गया था। यूपी कांग्रेस के मीडिया संयोजक अशोक सिंह ने बताया कि लखनऊ में मंगलवार को मैराथन के आयोजन की अनुमति मिलने के बाद पूंजीकरण के लिए यहां पर पंजीकरण के लिए रजिस्ट्रेशन जो है वो निर्धारित समय सुबह 8 बजे से ही प्रतिभागियों की भीड़ इसमें जुटने लगी।
मैं कुछ भी कर सकती।